और भोजपुर जिला में वो कहावत याद है कि बूझ के बजी है।
बूझ के बजिया। लेकिन वो हमने वन डे चूजा से स्टार्ट किया था।
अच्छा।
एक्सपीरियंस भी नहीं था, लेकिन हमने अपने मेहनत और अपने दोस्तों के टीम वर्क के चलते हमारा डेढ़ सौ मोरलिटी हुआ था, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारा और हम आगे बढ़ते रहे।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं फिर से bihar story media का धंधा पानी ब्लॉग। और दोस्तों आज का ब्लॉग फिर स्पेशल है हमारे उन किसानों के लिए जो BatakhPalan में रुचि रखते हैं। और आज मैं BatakhPalan का जो एपिसोड है कवर करने आया हूं आरा ज़िला में, भोजपुर ज़िला में हूं। और Bihar duck farm and hatchery करके आप देख सकते हैं सामने, ये यहाँ पर फार्म भी है और हैचरी भी है। तो आज हम यहाँ पे मिलेंगे कुछ युवाओं से जो यहाँ पर BatakhPalan जो है यहाँ पे कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं बड़ा ही खूबसूरत ये गांव है और ये कोइलवर के पास है। तो सर नमस्कार, आप लोग ही हैं यहाँ पे?
नमस्ते सर, नमस्कार। जी जी सर, हम ही, हमारा निर्भय कुमार नाम हुआ सर।
क्या नाम हुआ आपका? निर्भय। और आपका सर?
जी सर, मेरा नाम अभिषेक हुआ।
अभिषेक जी। तो दोस्तों मिलिए अभिषेक जी से और निर्भय जी से।
नहीं,
तो सर ये जो फार्म है आ, कितने दिन हो गए?
हमें सर डेढ़ साल हो गए सर।
डेढ़ साल हो गए।
जी सर।
अच्छा, तो ये बता दें कि ये लोकेलिटी क्या है, ये कौन सा गांव है?
ये कोइलवर सर गांव पड़ता है, कोइलवर ब्लॉक, कोइलवर ब्लॉक ही है सर, कोइलवर फेमस है सर जी।
कोइलवर गांव ही है। और कोइलवर पुल तो शायद इंडिया में कौन नहीं जानता है कोइलवर पुल।
उसी के सोन के किनारे ही हम हैं, नज़दीक ही हैं, यहाँ से सोन ज़्यादा दूर नहीं है सर।
<laughs> अच्छा अच्छा, जी जी सर, बहुत खुशी हुई कि भोजपुर जिला में ये आपने इस तरह का जो यहाँ पे खोला है और काफ़ी बड़ा है और खूबसूरत है। कितने में ये आपका ये लगा हुआ है?
ये सर हमारा फार्म एंड हैचरी दस कट्ठा में है सर।
दस कट्ठे में है।
जी सर, फॉर्म हमारा सिर्फ पाँच कट्ठे में है और एक खाली स्पेस जो दिए हुए हैं हम इसे पाँच कट्ठा में दिए हुए, क्योंकि इन्हें तालाब मस्ट है और थोड़ा सा ये लोग आराम करने के लिए थोड़ा सा स्पेस बचा हुआ है सर।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो फार्म और हैचरी क्या साथ खोला था आप लोगों ने?
जी जी। नहीं सर, फॉर्म पहले था, उसके बाद हैचरी लगा है।
अच्छा, तो एक बात बता दे, यहाँ पे क्या आप लोग दोनों मिलके करते हैं?
हम लोग तीन पार्टनर हैं।
तीन पार्टनर हैं।
जी।
अच्छा, तो एक पार्टनर अभी नहीं है।
नहीं सर, वो थोड़ा सा बिजी है, थोड़ा तबीयत के इशू है।
अच्छा, उनका क्या नाम है?
अनुज कुमार नाम है सर।
अनुज कुमार नाम है। तो तीन पार्टनर हैं। और थोड़ा सा ये बताएं आपने अभिषेक जी कि BatakhPalan से पहले आप क्या करते थे?
पहले तो मेरा पढ़ाई चलता था, कंपटीशन का प्रिपरेशन चल रहा था।
अच्छा जी,
हम B S C I T किए हुए हैं और कुछ प्राइवेट में उतना मज़ा नहीं आया तो हम अपने अपना बिजनेस अपना बिजनेस हाँ अपना बिजनेस स्टार्ट किए।
वेरी गुड। इसमें स्वरोजगार की तरफ आप आकर्षित हुए। वाह, बहुत बढ़िया। और आपका सर?
सर हम बीएड किए हुए हैं और हम वन से लेके ट्वेल्थ क्लास तक क्वालिफाइड हैं सर।
हम्म, अरे
सरकार की इच्छा होगी तो ज्वाइन करेंगे, लेकिन फर्स्ट हमारा प्रायोरिटी बिजनेस ही है। इसमें खुद तो जॉब कर ही रहे हैं, सुखी भी हैं और दूसरे को रोजगार दे रहे हैं।
वाह,
उससे ज़्यादा खुशी मिलती है कि अपने देश के लिए, अपने राज्य के लिए दो मतलब एक छोटा सा कदम है हमारे तरफ से कि हम उसमें आगे बढ़ें और युवा और किसानों को हम सपोर्ट करें।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुभकामनाएं सर। और इस तरह की जो मैं विजिट करता हूं और आप लोग जैसे लोगों से मिलने का जो मौका मिलता है, और ख़ास करके ये चीज़ें हमारे युवाओं को और प्रेरित करती है कि भाई बैठने का नहीं है, कुछ शुरू कीजिए।
हाँ, करने का।
नौकरी तो लिमिटेड है, हर आदमी को मिलनी नहीं है। तो देख लीजिए, जीता जागता यहाँ पे दो उदाहरण <laughs> आपको मिल गए हैं। तो आइए सर थोड़ा बात करते हैं कि आपने ये जो शुरुआत की है, ये खाकी कैम्बल लग रही है, कितने बत्तखों से आपने इसको शुरू किया था?
जी सर। सर स्टार्टिंग हम साढ़े उन्नीस सौ से किए थे, लेकिन वो हमने वन डे चूजा से स्टार्ट किया था, लेकिन हमने उसमें एक्सपीरियंस भी नहीं था, लेकिन हमने अपने मेहनत और अपने दोस्तों के टीम वर्क के चलते हमारा डेढ़ सौ मोरलिटी हुआ था, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारा और हम आगे बढ़ते रहे।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
अभी हमारा ये अब लेइंग पर बर्ड है।
अच्छा।
हाँ, वही चूजा है जो हमने ब्रूडिंग किया था और लेइंग पर है। अब इसके ही अंडे के चूजे को हम मार्केटिंग भी कर रहे हैं, सेल भी कर रहे हैं और नए नए युवा और किसान के जो बेरोजगार बैठे हुए हैं और इस जॉब के चक्कर में लगे हुए हैं, उन कह रहे हैं कि वो वो तो है अपना है जो है, जो इच्छा है मन में बनाए रखिए, लेकिन बैठना नहीं है।
हम्म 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 जी,
अब काम कीजिए, स्वर्गा हाँ, स्वर्ग रोजगार फैलाइए, आप खुद काम कीजिए और परिवार को भी जिलाइए और आगे भी बढ़िए।
काम कीजिए, सही बात है, आगे बढ़िए। तो अभिषेक जी, डेढ़ साल में नुकसान का भी मुंह आपको झेलना पड़ा है।
जी सर बिल्कुल। शुरू में तो थोड़ा सा हम लोग डगमगा गए थे, मॉडलिटी हुआ तो, लेकिन फिर धीरे धीरे सब जानकारी लेते हुए हम लोग किए, स्टार्ट किए।
जी।
धीरे धीरे बहुत कुछ आया, बहुत प्रॉब्लम भी आया, लेकिन हम लोग डटे रहे। मार्केटिंग में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आया तो मार्केटिंग भी हम लोग सही तरीके से किए तो मार्केटिंग भी हुआ, सब कुछ अच्छे से हो गया।
जी जी,
अब हम लोग एक कदम और बढ़ा दिए हैं, अपना हैचरी लगा लिए हैं और धीरे धीरे बढ़ाना है।
हैचरी में। अच्छा, तो हैचरी कब मशीन लगाया आपने?
अभी हमारा हमारा हैची लगा हुआ सर ज़्यादा दिन नहीं हुआ, एक मंथ हुआ है, एक मंथ ही हुआ है।
अच्छा, अभी हाल में अं, अंदर लगाया है। तो चलिए सर देखा जाए।
जी जी सर, अभी सर चलिए।
वाह, ये बहुत खुशी की बात है कि जब किसान हैचरी लगाते हैं तो समझिए कि बिजनेस का एक स्टेप वो आगे बढ़ गए।
जी सर।
जी, और उम्मीद करता हूं कि अब हैचरी लगने के बाद आपका जो बिजनेस है दिन दुनी रात चौगुनी बढ़ेगी, क्योंकि ये आम समस्या होती है खास करके BatakhPalan में सर कि अंडों की कभी-कभी सेल नहीं होती है, तो हैचरी रहने से बड़ा आराम हो जाता है।
जी सर जी। कोई भी बिजनेस करने में सबसे पहले पेशेंस बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि अभी भी मेरे पास बहुत से ऑल इंडिया से कॉल आते रहते हैं और हम समझाते बस एक ही, अगर बिजनेस करना है, यानी कोई बिजनेस, फार्मिंग नहीं, कोई एनी बिजनेस, एक शॉप किराना का दुकान भी कर रहे हैं तो बिजनेस पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
अगर आप पेशेंस रखना सीख गए तो आप सफल हैं।
तो ये कितने अंडों की आपने हैचरी लगाई है?
ये सर अभी ये तीस हज़ार का इंक्यूबेटर है, ये तीस हज़ार इंक्यूबेटर है और ये दस हज़ार का हैचर है हमारा।
तीस हजार का इंक्यूबेटर है। अरे वाह। अच्छा अच्छा, ये हो गया आपका हैचर और ये इंक्यूबेटर हो गया।
हाँ ठीक इंक्यूबेटर हो गया ये।
जी, ये मतलब कुल मिला के हैचरी के ये मशीन है, एक सेटअप आता है।
यहाँ एक सेटअप होता है।
और ये सब अंडे सर निकले हैं, ये कब कब तक के अंडे?
ये जी सर, ये हमारे ये हमारे ही फार्मिंग के अंडे हैं, हमारे ही फार्मिंग के अंडे हैं, ये पाँच दिन के अंडे हैं, ठीक है।
जी। अच्छा अच्छा, तो एक दिन में अमूमन कितना दे देती है?
सात सौ आठ सौ अंडा अभी पर डे।
आठ सौ निकल जाते हैं।
जी सर, मौसम के अनुसार जैसे ठंड के समय होता है प्रोडक्शन नाइन्टी परसेंट तक जाता है, अंडा आता है, लेकिन गर्मी में थोड़ा सा प्रोडक्शन कम डाउन हो जाता है, क्योंकि गर्मी के मौसम में थोड़ा सा मौसम कन्वर्ट करता है, बदलता रहता है, जिसके चलते थोड़ा सा अंडे में ऊपर नीचे होता रहता है।
अरे वाह, तो जी ऊपर नीचे होता है। तो यहाँ अंडों की मार्केटिंग सर कैसे करते हैं आप निर्भय जी?
देखिए ठंडा में तो सालों भर कोई सालों भर इसका अंडे का एक Khaki Campwell जो है तीन सौ अंडा देती है साल में, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है।
जी। हम्म हम्म
मार्केट ठंडा में तो हमारे बाहर बाहर से डील, डीलर आते हैं और अंडा लेके जाते हैं हमारे पास। अभी आपको हम बता रहे हैं, हम यहाँ केरला तक अंडा भेज चुके हैं बाई बाई ट्रेन।
हम्म हम्म। अच्छा, भोजपुर जिला से?
जी, भोजपुर जिला केरला तक अंडा भेजे हुए हैं, ठीक है।
वाह क्या बात है। हम्म।
और अभी भी मुंबई के लिए फ़ोन आ रहा है मेरे पास, लेकिन हमारे पास उतना अभी अंडा नहीं है कि हम दे पाएँ।
अरे वाह क्या बात है। तो यहाँ जो अंडे बिकते हैं सर, ये आपको क्या प्राइस मिलती है अंडों की?
हम यहाँ दस रुपये बिकते हैं सर, हमारे फॉर्म से दस रुपये जाता है और डीलर जो आता है उसको हम एक रुपये कम करके होलसेल में देते हैं।
दस रुपये। अच्छा, नौ रुपये में, मतलब नौ और दस।
क्वांटिटी ज़्यादा होना चाहिए, नौ नौ दस के बीच में सर देते हैं।
अच्छा अच्छा, बहुत है। और सर इधर भी देख रहा हूँ पीछे जो है वो आप वहाँ पर अंडे वाली जो लेइंग फार्म है वो अंदर में है, जरा देखा जाए क्या?
जी सर, जी सर, जी जी श्योर सर।
तो काफ़ी सर लंबा चौड़ा आपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया। ये शेड वाली जो एरिया है ये लगभग कितना बाई कितना का होगा?
ये हम हमारा जी सर, ये सर चालीस बाई एक एक सौ पच्चीस फीट है सर। पाँच हज़ार कैपेसिटी, पाँच हज़ार कैपेसिटी का फॉर्म है ये सर।
चालीस बाई एक सौ पच्चीस, यानी कि पाँच हज़ार कैपेसिटी की है। अच्छा, तो यहाँ पे कुछ आपने कड़कनाथ भी डाला हुआ है।
जी सर, कड़कनाथ भी डाले हुए थे, अब छः सात सौ पीस था, अभी जनवरी में ठंड में सारा निकल निकल गया, कुछ बचे हुए।
अच्छा अच्छा, तो ये दो सेक्शन में आपने बनाया है।
दो सेक्शन में बनाए थे, तीन सेक्शन हो गया, अब हैचरी लगा तो तीन सेक्शन हो जी सर।
अच्छा, तीन सेक्शन में हो गया। उधर आपकी हैचरी हो गई और इधर ये हो गया।
हाँ, लेइंग जो हमारा अपना फार्मिंग है लेइंग का, ये हमारा स्पेशल है, जो अपने इस तरफ आकर वो लेइंग करते हैं इस एरिया में।
जी। हम्म। कब तक आते हैं यहाँ पे?
ये मॉर्निंग सेवन ओ क्लॉक, सात सात बजे आते हैं सर, रात भर यहीं रहते हैं, इसी में रहते हैं।
सेवन ओ क्लॉक। रात भर इसी में रहते हैं? नहीं, शाम को ये कब आते हैं अंदर?
सात सा, सात बजे सर।
सात बजे।
जी जी।
अच्छा अच्छा, तो सात बजे अपना आ जाते हैं और फिर यहाँ अंडे तो रात में दे देते हैं, फिर आप कलेक्ट कर लेते हैं।
हाँ, अपना रात रात में दे हाँ, मॉर्निंग में आठ बजे हम लोग निकालते हैं उसे, फिर अंडा का हम कलेक्शन करते हैं।
अरे वाह वाह, और काफ़ी साफ सुथरा, थोड़ा सा भी यहाँ पे बदबू नहीं दिखाई दे रही। काफ़ी अच्छा से आप लोगों ने यहाँ पे मतलब काफ़ी अच्छा प्रबंधन यहाँ मुझे दिख रहा है, थोड़ी सी बदबू मुझे नहीं आ रही है।
हाँ, मैं बतख फार्मिंग में बदबू नहीं होता, बदबू नहीं आती है बतख फार्मिंग में, बदबू नहीं।
मैं तो आमतौर पे बत्तख फार्म पे जाता हूँ तो बड़ी महकता है।
जी जी नहीं, यहाँ आपको बदबू नहीं मिला क्योंकि हम लोग इस पर ध्यान देते हैं।
जी
हर सप्ताह इसमें चूना चूना का छिड़काव होता है, फॉर्मेलिन का कोई छिड़काव होता है जिससे वायरस वायरस ना आए, कोई बीमारी ना फैले।
जी जी। अरे वाह।
साफ सफाई पर हम लोग बहुत ध्यान। अभी तालाब का पानी आप देख रहे होंगे कुछ कम है, उसको मैंने हर दस दिन पर पानी पानी को हम लोग कम करते हैं, माने निकाल के बदलते रहते हैं पानी को, इसलिए कि पानी में बदबू ना फैले और फिर हमारे बतख को हाँ बीमारी भी ना आए, क्योंकि बतख में दो बीमारियां रहती हैं जो बहुत क्रिटिकल बीमारी है।
जी। हम्म, आइए ना सर। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, पानी में भी बदबू ना फैले, मतलब पानी ज़्यादा गंदा ना हो। अच्छा
बतख में दो जो बीमारी है बहुत क्रिटिकल है।
जी जी, बताएं, हमारे दोस्तों को बताएं कौन कौन सी बीमारी है जिससे आप लोग आ, मतलब आप लोग के यहाँ भी वो आई थी?
नहीं, अब बीमारी ऐसा नहीं, उसके पहले ही हम लोग वैक्सीनेशन करा चुके हैं।
अच्छा।
और हम हर जगह वैक्सीनेशन भी करते हैं, हमारा टीम है हमारे पास जो साथ में हम लोग के साथ काम, पप्पू जी हैं, अभिषेक जी हैं, पवन जी हैं।
हम्म। अच्छा अच्छा, पप्पू जी ये, अच्छा नमस्कार सर, आप आप यहाँ पे क्या करते हैं सर?
हम मेडिकल देखते हैं सर।
मेडिकल देखते हैं, अरे वाह क्या बात है।
जी।
तो मतलब यहाँ पे कुल मिला के पाँच छः लोग हैं आप लोग।
पूरा टीम है अभी, और लोग भी हैं जो नहीं है अभी। हाँ, वो पूरा ही लोग हम लोग कहीं भी अगर अभी भी बबुआ जाना है हमें वैक्सीन करने के लिए, अभी तीन चार दिन पहले हम छपरा सिवान में जाकर वैक्सीनेशन करके आए हुए हैं, क्योंकि अभी जो चला है एविना इन्फ्लुएंजा एक बीमारी चली हुई है।
अच्छा अच्छा, ओके, वाह क्या बात है। यहाँ तो सर किसान भी आपसे बहुत सारे जुड़े होंगे।
हाँ हाँ, बहुत से किसान आते भी हैं और पर डे कोई ना कोई आता रहता है कि हमें करना है, हम वो समझाते भी हैं और करते भी हैं।
जी जी। तो निर्भय जी, एक आपसे सजेशन ज़रूर हम चाहेंगे कि मेरे व्यूअर्स को आप दें कि BatakhPalan में कैरियर शुरू करने के लिए किन बातों पर ध्यान देना ज़रूरी है ताकि फेलियर्स की संख्या कम हो। और आप तो एक सक्सेसफुल फार्मर हैं क्योंकि डेढ़ साल हो गए और आप ऊपर जा रहे हैं, नीचे नहीं जा रहे हैं।
<laughs> जी जी जी, हम
क्योंकि आप BatakhPalan से शुरुआत किया, हैचरी आ गए और काफ़ी बड़ा है और देख के भी लग रहा है कि आपकी जो बिजनेस है वो अच्छा चल रहा है। तो, तो लोगों के लिए क्या सलाह है?
अभी लोगों के लिए सलाह है कि बिजनेस कोई ख़राब नहीं होता, बस थोड़ा पेशेंस रखें और करें। और मार्केटिंग में जो आदमी हम हम भी देखते रहते हैं यूट्यूब में कि अंडा का मार्केटिंग नहीं है, बहुत से फार्मर का कॉल भी आता है हमारे पास कि सर अंडा का मार्केटिंग नहीं है।
हम्म। जी।
ऐसा कुछ नहीं है, मार्केटिंग सब है, आप ही की नज़र में है, आप देखिए और समझिए और थोड़ा घर से निकलिए पहले।
हम्म हम्म।
मार्केटिंग करना है तो थोड़ा बाहर निकलिए मार्केट में। बहुत से ऐसे फार्मर आते हैं कि सर हम फार्मिंग कर रहे हैं, आप अंडा ले लीजिएगा। लेना बड़ी बात नहीं है, एक मेरा भी एक कैपेसिटी है कि हम अंडा इतना ले सकते हैं, लेकिन अब वो लोग है कि हम कर ले दस हज़ार बतख फार्म कर रहे हैं, आप अंडा ले लीजिएगा, तो ऐसा नहीं है।
हम्म।
हम वो उस बिहाफ से काम नहीं सोचते हैं, हम सोचते हैं कि सबको रोजगार मिले और सबको मेहनत करे।
हम्म हम्म।
अब नेपाल में मार्केट है, बांग्लादेश में है, आपका छत्तीसगढ़ है, आपका इधर ये झारखंड हो गया, सब जगह स्टेट में, पश्चिम बंगाल हो गया, हर स्टेट में है मार्केटिंग। अंडा का अच्छा खपत है, नेपाल में तो खासकर ज़्यादा खपत है, मीट से लेके अंडा से लेके सारा चीज़ है।
जी। जी।
तो उसी बिहाफ पर हम लोग भोजपुर में हमारे ख्याल से एक दो फार्मर ही हैं और हम इसको यूपी में सबसे ज़्यादा हमारा ऑर्डर जो अभी बच्चे का हो रहा है, यूपी में सबसे ज़्यादा आजमगढ़ हो गया, गोरखपुर हो गया, कुशीनगर हो गया, सबसे ज़्यादा हम ऑर्डर दे रहे हैं, ले रहे हैं वहाँ से।
अच्छा, वाह। हाँ।
वो लोग आ रहे हैं हमारे पास। सबसे बड़ी बात है कि जो भी फार्मर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो युवा जुड़े हुए हैं, जो नया रोज़गार करना चाहते हैं, उन्हें बस एक ही हम जैसे फ्रॉड के चक्कर में वो लोग फंसते हैं कि पेमेंट कर दीजिए, नहीं, आप पहले हमारे फॉर्म पे आइए, विजिट कीजिए, समझिए, हम आपको समझाते हैं क्या कमी है, दो चार दिन रहिए, ट्रेनिंग लीजिए हमारे से, तब कीजिए, ना कि आप नौसिखिया बन के नहीं बिजनेस कीजिए, क्योंकि नुकसान हो सकता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। जी बिल्कुल।
और ये लाइव स्टॉक बिजनेस है, सबसे पहले बात कि ये कभी भी नुकसान हो सकता है, इसमें केयर बहुत केयर होता है, क्योंकि हम भी सप्ताह में दो दिन तीन दिन फॉर्म पे आते हैं तो बतखों के बीच में घूमते हैं, उनकी एक्टिविटी और सारा चीज़ का हम ध्यान देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म हम्म।
कोई भी प्रॉब्लम है उसमें बीमारी है उस पर ध्यान दें। ऐसी बीमारी तो है नहीं, इसमें दो भी वैक्सीन के बीमारी, दो बीमारी होती है, उसमें आपको कॉलरा और प्लेग है, ठीक है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
तो कॉलरा का अभी हमारे ऑल इंडिया में वैक्सीनेशन वेस्ट बंगाल और असम में मिलता है, अभी ये हमारे ख्याल से जितने भी यूट्यूब पे चैनल ये लोग लोकेशन नहीं बताता, हम बता रहे हैं कि वैक्सीन आपको वेस्ट बंगाल और असम में मिलता है, वो गवर्नमेंट बनाती है, लेकिन वो आपको मिलेगा नहीं।
अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
उसके लिए बहुत पेपर वर्क करना पड़ता है, जो हम लोग कर रहे हैं। सरकार की तरफ से हम लोगों को सहायता मिल रहा है, इसलिए हम अब कहीं भी हमारा टीम जाती है वैक्सीनेशन करती है, और जो मिनिमम चार्ज होता है वही हम लोग लेते हैं, जो कस्ट आने जाने का ट्रैवलिंग है और उसको बस, और कुछ नहीं।
लेते हैं। चलिए, बहुत अच्छा। मतलब देख लीजिए कितना बढ़िया से यहाँ पर एक प्रबंधन के साथ BatakhPalan दो युवाओं ने शुरू किया है और बहुत ही आधुनिक तरीके से कर रहे हैं और बिल्कुल साफ सफाई मैनेजमेंट और BatakhPalan जो शुरू करना चाहते हैं मेरे ख्याल से आके अभिषेक जी से और निर्भय जी से ज़रूर मिलें आप लोग। यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और एक बहुत ही अच्छा बेहतर भविष्य है। तो अभी क्या जो सिचुएशन है अभिषेक जी, आप लोग इस बिजनेस से कितना सेटिस्फाइड हैं?
सर बहुत खुश है, बहुत अच्छा है, हाँ मेहनत होता है लेकिन मेहनत करते हैं हम लोग, सब सही है, अच्छा से चल रहा है।
अच्छा लग रहा है। तो और अ, मैं क्या बताऊं, और देखिए शुरुआत में तो नुकसान अ, हर किसी को होता ही है थोड़ा बहुत, लेकिन नुकसान वो सिखाने के लिए ही होता है।
जी जी बिल्कुल, नुकसान हो रहा है तो उसे सीखिए, क्या हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है।
जी।
आपको कुछ प्रॉब्लम भी हो रहा है तो इंक्वायरी कीजिए, हम लोग से पूछिए, चाहे और कोई जो जानकार है उससे पूछिए।
जी। चलिए तो सर चूजे वगैरह भी तो आपके यहाँ से चूंकि अब तो हैचरी है तो उपलब्ध हो जाएंगे।
जी सर, हमारा पर वीक दस हज़ार का हैच होगा।
जी।
हमारे पास रनर मिलेगा, Khaki Campwell मिलेगा, सोनाली, बनराजा, डबल एफ जी।
तो अभी क्या प्राइस चल रही होगी, थोड़े से आप ब्रीफ कर सकते हैं क्या?
हाँ सर, मार्केट में बहुत जगह पैंतीस चालीस का दे रहे हैं, लेकिन थोड़ा हमारा चूजा रेट महंगा है, पचास रुपये।
जी। अच्छा।
उसका कारण क्या है कि हम ग्रेडिंग कर रहे हैं, अंडे का क्वालिटी मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
अब जो हमारे साथ फार्मर जुड़े हुए उनको भी हम बता रहे हैं कि क्या किस बिहाफ पे काम करना है आपको।
हम्म हम्म।
ग्रेडिंग क्या है, ये छो ये जो फार्म जितने भी हैचरी हैं दिखा रहे हैं, जो है मार्केट में चूजा बेच रहे हैं, वो क्या करते हैं कि अंडा का ग्रेडिंग नहीं करते हैं।
हम्म हम्म।
अंडा का बच्चा निकालने का एक पैमाना है, क्राइटेरिया है, जिसको सत्तर ग्राम प्लस वन अंडा होना चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो उससे जो चूजा आएगा इम्यूनिटी बूस्ट रहेगा, ठीक है, वो मरेगा नहीं।
हम्म। जी।
तो उस उस बिहाफ पे हम लोग काम कर रहे हैं। और हमारा फीडिंग भी है, गोदरेज कंपनी का हम लोग दाना चलाते हैं। दाना आप कोई भी चलाइए, कोई उससे नहीं है।
हम्म हम्म।
लेयर फीड चलाइए, उसके साथ धान मिक्स कीजिए, सेवेंटी परसेंट लेयर फीड और थर्टी परसेंट धान मिक्स कीजिए, और दवा चलाइए जो प्रॉपर हम सलाह दे रहे हैं उससे, उसके अनुसार आप चलिए, कोई इशू नहीं है।
हम्म हम्म।
बच्चा ए वन मिलेगा आपको। मार्केट में कम फ्लॉक छोटे अंडे का बच्चा दे रहे हैं, जिसमें फार्मर ले जा रहा है, युवा ले जा रहा है और बच्चे मर रहे हैं, जिसके चलते फार्मर हताश हो रहा है और फार्मिंग और बिजनेस को रोना है,
हम्म हम्म। जी। जी। और बहुत जगह का रोना है सर ये कि ले जाते हैं और यही होता है कि उनके चूजे और यही रीज़न है।
मर जाता है।
तो थोड़े अगर आपको प्राइस ज़्यादा देने भी पड़े लेकिन क्वालिटी अच्छे मिले तो इस बात का एश्योरेंस है ना, गारंटी है ना?
रीजन है, हाँ कहा गया है कि हाँ श्योर सर, इसका गारंटी दे रहे हैं कि जो हम बच्चा देंगे मोर्टेलिटी एक से दो परसेंट से ज़्यादा नहीं होने वाला है, ये गारंटी है, क्योंकि उस पर हम काम कर रहे हैं, हम लोग पढ़े लिखे हैं, वैसे ही मैंने उस पर बहुत फोकस करके हम कार्य ये हाँ विश्वास बना।
जी। जी, इसलिए थोड़ा विश्वास बन रहा है।
पर पहली बात है कि अगर हम इस पर काम नहीं करते तो आज हम यहाँ नहीं पहुँचते।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इस पर फोकस कर रहे हैं, हाँ हम बैठे रहते, लेकिन इस पर हम फोकस करके काम कर रहे हैं।
छः महीने में बंद बंद करके फिर अपने गांव में बैठे रहते। जी जी।
अग-, अगले अप्रैल या मंथ मई के फर्स्ट वीक से हम ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं सर।
ये तो बहुत बढ़िया बात है।
ऑनलाइन ट्रेनिंग करेंगे हम, देंगे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ट्रेनिंग करेंगे।
वाह क्या बात।
मंथ में दो बार ट्रेनिंग देंगे। उसके भी पर हमारे पास इंस्ट्रक्टर भी है लोग, और बतख के लिए तो हम खुद हैं, खुद करेंगे इसको, हम खुद ट्रेन करेंगे, क्योंकि कहा गया है कि जो प्रैक्टिकल करता है उसको ज़्यादा नॉलेज होता है।
जी। ज़्यादा नॉलेज होता है।
तो वो इस चीज़ में हम आज से डेढ़ साल से रमे हुए हैं।
और भोजपुर जिला में वो कहावत याद है कि बूझ के बझी है,
बूझ के बजिया ठीक है,
इसलिए बूझा ओकरा के अर्थ यानी कि पूरा समझ के करिए, समझ के करिएगा तो फेल नहीं होइएगा।
समझ लो उसके बाद कीजिए।
हाँ फेल नहीं
और वाकई सर वीडियो लंबी हो रही है और ये तो पहला राउंड है मेरा, और श्योर मैं दूसरी बार भी आऊँगा और आप लोगों से और भी BatakhPalan की जो महीन जानकारी होती है, जहाँ पर लोगों को जिस जिस एरिया से नुकसान होने का संभावना रहता है, अगली बार उस पर मैं कवर करूँगा, क्योंकि करने वाला ही उसको बेटर तरीके से बता सकता है कि आपका क्या मानना है।
जी हाँ, जी सर जी, जो कर रहा है वही बेटर है, वही आपको सही सलाह भी देगा।
जी जी हाँ बताइए सर जल्दी।
हाँ और सर थोड़ा सा और हम कुछ बताना चाहते हैं कि जिसके पास फार्मिंग है, अपना हैचरी है, उसी से चूजा ले, सबसे बड़ा है, क्योंकि इस पर बच्चा बीच में ट्रेडर है वो बेच दे रहा है लोग बच्चा, और फार्मर उसके बाद कॉल नहीं उठाता है लोग, ट्रेडर लोग, उसमें ज़्यादा नुकसान होता है।
जी जी जी। हम्म हम्म।
इसलिए जिसके पास नॉलेज है उसी से बच्चा ले और उसके साथ मिल के काम करें। आइए और आइए हमारे साथ मिल के काम कीजिए, हम आपका सहायता करने के लिए तैयार हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी
हमारे पास खाकी कैम्पबेल, रनर, ए, सोनाली, बटेर, एनीथिंग जिसका चूजा चाहिए हम देने के लिए तैयार हैं। आइए मिल के काम किया जाए।
जी बिल्कुल। तो दो युवा बतख का पालन में एक आशा कहिए, किरण कहिए, उम्मीद कहिए, बनकर उभर रहे हैं आरा जिला में। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको फिर अगली बार और भी जानकारी जो इन लोगों के माध्यम से हो सकेगा प्रोवाइड करूं। लेकिन एक बार आप आए, यहाँ विजिट करें और बहुत अच्छे से यहाँ पे पालन हो रहा है उस चीज़ को देखें, समझें। और BatakhPalan अगर शुरू करना चाहते हैं तो पहले निर्भय जी से और अभिषेक जी से बातचीत करें। तो दोस्तों इस तरह की जानकारियाँ हमारे चैनल पे हमेशा आती रहती है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आज कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द नए जगह पे, नए फार्म पे, नए कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।